हाई दोस्तों Tech News पॉप सभी लोगों का स्वागत है रोजाना मार्केट में नए-nए तरह के स्मार्टफोन लाँच होते हैं और हर स्मार्टफोन में आपको नए-nए तरह के फीचर्स देखने को मिलते हैं बट आने वाले दिनों में आपको एक ऐसा स्मार्टफोन देखने को मिलेगा जिसकी एक ने, दो ने, पूरी तीन डिस्प्ले होगी जियां दोस्तों हॉंक कोंग की कंपनी Turing Space ने बुदवार को तीन डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन पेस किया है इस smartphone को जून 2020 में launch किया जाएगा जिसकी कीमत तकरीबन 2750 डॉलर यानि की 1,88,000 रुपे रखी गई है हाला कि launching के वक्त इसमें कई तरके बदलाओं होंगे जिसकी वज़े से इसकी कीमत और भी बढ़ सकती है कमपनी ने इस smartphone का नाम Hubble phone रखाए इस smartphone में आपको 3 display के साथ 6 camera और 2 battery भी दी जाएगी इसका primary camera 60 megapixel का होगा, बाकी के camera 12 megapixel के होगे ये सबी camera smartphone में अलग-अलग जगा पे लगे होगे इसके साथ ही पहली battery आपको 3300 mh की मिली की और दूसरी battery 2800 mh की कमपनी ने इसका पूरा वीडियो बनाया है जो भी आप यहाँ पर देख रहे है कमपनी के एक report के मताबिक इस smartphone में Qualcomm Snapdragon 855 processor दिया जाएगा हालकि इस power का processor अभी तक design नहीं किया गया लेकिन कहां ये भी जा रहा है कि आने वाले दिनों में बात ये कि यहाँ पर आपको तिन डिस्प्ले मिल जाएगी सबसे पहली जो डिस्प्ले होगी वह है 11.81 इंच की दूसरी डिस्प्ले आपको 5.44 इंच की तीसरी डिस्प्ले आपको 5.41 इंच की मिल जाएगी प्रोसेसर की जैसे करें बात करें सनाप ड्रगन 855 अगर मात करें रम मीर्ण की तो यहाँ पर आपको 8GB प्लस 8GB मिले वाल लियानि के आपको 16GB मिले गी fare श्टोरेज की बात करें तो यहाँ पर 256GB प्लस 256GB मिलेगी यानी कि यह आपको दू श्टोरेज मिलेगी primary camera जैसे कि मैं आपको बताया कि 60 megapixel का होगा और इसके बाद कि जो 5 camera है वो आपको 12 megapixel की मिलेंगे sim की बात करें तो ये dual sim phone है बट यहाँ पर आपको dual sim plus dual sim यानि कि आप यहाँ पर 4 sim लगा पाएंगे और यहाँ पर आपको 2 battery भी मिलेगी पहली battery जो मिलेगे आपको 3300 mh की और दूसरी battery आपको 2800 mh की मिल जाएगी fingerprint sensor मिलेंगे और connectivity की बात करें तो यहाँ पर आपको 2G, 3G, 4G, 5G, Wi-Fi सारे connectivity जो है वो मिल जाएंगे इसके एक और खास बात है कि यह smartphone IP68 rating के साथ होगा इसका मतलब यह होता है कि यह पूरी तरीके से waterproof और dust proof होगा तो आपका इस phone के बारे में क्या कहना है इस phone की सबसे अच्छी बात आपको कौन सी लगी और क्या यह phone market में चलेगा जरूर से मुझे comment box में comment करके बताएगा अगर आप आगे भी ऐसे वीडियो देखना चाहते तो आप अमरे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे क्योंकि यहाँ पर आपको डेली ने ने वीडियो मिलते रहेंगे और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेर कीजिएगा अपने सबी WhatsApp ग्रूप में ताकि सबी लोग इस smartphone के बारे में जान पाए तब तक लिए अपना ध्याने के का दोस्तो टेक केर बाए